नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं SPN9 news और मैं हूं आपके साथ नैन्सी। कांग्रेस पार्टी में लगातार कयासों का दौर चल रहा है कि आखिरकार कौन होगा कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष, क्योंकि राहुल गांधी के इस्तीफे का ऐलान करते ही कोई भी ऐसा विकल्प नहीं मिल पा रहा है जो कांग्रेस पार्टी की कमान को संभाल सके। मगर ऐसे में अब संभावनाएं तेज हो गई हैं कि कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष जो हैं कहीं ना कहीं कहा यह जा रहा है कि jyotiraditya scindia होंगे। जी हां, प्रियंका गांधी के साथ उत्तर प्रदेश की जिम्मेदारी उन्हें दी गई थी, जहां से उन्होंने अभी कुछ दिन पहले ही त्याग पत्र दे दिया और माना यह जा रहा है कि उन्हें उससे बड़ी भूमिका के लिए तैयार रहने के संकेत दे दिए गए हैं और इसलिए वो अपना पद छोड़कर आगे की तैयारी कर रहे हैं। सूत्रों की माने अगर उन्हें राष्ट्रीय स्तर पर जिम्मेदारी नहीं दी जाती तो मध्य प्रदेश कांग्रेस का नेतृत्व उन्हीं के हाथ में दिया जाएगा। इसको लेकर पार्टी के कार्यालय में पोस्टरबाजी रिलीज हो चुकी है। हाल ही में एक बड़ी खबर से हम रूबरू करवा रहे हैं, जिसमें कहीं ना कहीं कहा यही जा रहा है कि हो सकता है अब कि राहुल गांधी के बाद jyotiraditya scindia ही कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष बने। राजनीतिक गलियारों में अक्सर चर्चा रहती है कमलनाथ और सिंधिया एक दूसरे के विरोधी खेमे में प्रतिनिधित्व करते हैं और उनकी आपस में नहीं बनती। लेकिन जैसे ही सिंधिया भोपाल आए तो उन्होंने कमलनाथ के साथ न सिर्फ बंद कमरे में मुलाकात की बल्कि उनके साथ लंच पर भी गए। ऐसे में माना यह जा रहा है कि जिन खराब रिश्तों को लेकर बीते दौरान से खबरें सामने आ रही थी वो रिश्ते तो कभी खराब थे ही नहीं। अब ऐसे में देखने वाली बात यही होगी कि राहुल गांधी के अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने के बाद क्या jyotiraditya scindia ही कांग्रेस के नए अध्यक्ष बनेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं कहा यही गया था कि कांग्रेस पार्टी की जो कमान है वो एक युवा नेता को दी जाए जो जड़ों से जुड़ा हो और कांग्रेस को किस तरीके से एक नई दिशा में लेकर जाना है ये जानकारी भी उसके पास हो। अब ऐसे में देखने वाली बात यही होगी क्योंकि jyotiraditya scindia जो है कहीं ना कहीं गांधी परिवार से भी उनका कोई ताल्लुकात नहीं है और कहीं ना कहीं राहुल गांधी ने साफ तौर पर कह दिया था कि ना तो प्रियंका गांधी और ना ही कोई गांधी परिवार से ताल्लुक रखने वाला शख्स इस पार्टी का अध्यक्ष बनेगा। अब ऐसे में हार के बाद से ही कांग्रेस पार्टी के जो है कहीं ना कहीं मुश्किलें इस पार्टी में बढ़ती जा रही हैं। साफ तौर पर देखा जा रहा है कि पंजाब की राजनीति हो या फिर राजस्थान की राजनीति हो, तमाम दिक्कतों का सामना दोनों को करना पड़ रहा है। पंजाब की राजनीति में कैबिनेट मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू का इस्तीफा आ जाना और राजस्थान की राजनीति में सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बगावत के सुर का उठना कहीं ना कहीं साफ तौर पर देखा जा रहा है कि जो हार हुई है वो हार की जो जिम्मेदारी है पूरी कांग्रेस पार्टी पर हालांकि आती है, मगर ये हार की जिम्मेदारी हर एक नेता अपने दूसरे सहयोगी नेता पर डाल रहा है। सवाल लगातार उठ रहे हैं क्योंकि जब से jyotiraditya scindia का नाम सामने आया है तो ऐसे में अब लग रहा है कि हो सकता है कि बेहद ही जल्द जब CWC की बैठक रखी जाए तो सिंधिया यहाँ पर जो है पार्टी के नए अध्यक्ष के तौर पर सामने आए, प्रियंका गांधी या फिर सोनिया गांधी या फिर पार्टी का कोई अहम नेता जो है सिंधिया को यहाँ पर अध्यक्ष पद के लिए कहीं ना कहीं उनका नाम सामने लेकर आए। अब ये देखने वाली बात रहेगी क्योंकि कयासों का दौर काफी तेजी से बढ़ रहा है, कहीं ना कहीं जो है राजनीतिक गलियारों में ये नाम अब सामने आने लगा है। देखना यही होगा कि जो नाम अब सामने आ रहा है क्या वही कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष बनेगा या फिर नहीं।